Elite study daily current affair की सीरीज में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे 8 दिसंबर 2021 के Himachal Pradesh राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय current affairs के बारे में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के बीच भारत रूस शिखर बैठक 6 दिसंबर 2021 को कहां पर आयोजित हुई? देखिए, इस बैठक का आयोजन किया गया है हैदराबाद हाउस में। ठीक है जी। देखिए, काफ़ी महत्वपूर्ण थी, महज छः घंटे के लिए ही रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन भारत आए हुए थे, लेकिन बहुत ही महत्वपूर्ण यहाँ पे फैसले हुए हैं। एक तो आप याद रखिएगा, ये प्रश्न निश्चित तौर पे आपके एग्जाम में किसी न किसी परीक्षा में जरूर पूछा जाएगा। ए के टू जीरो थ्री जो राइफल्स है, इसका एक प्लांट एस्टेब्लिश किया जाएगा अमेठी, अमेठी जिला है उत्तर प्रदेश में, ये आपने याद रखना है। और देखिए, लॉन्ग टर्म डिफेंस प्रोग्राम है, 2021 से लेकर 2031 तक के प्रोजेक्ट चलेगा। तो ये के टू जीरो थ्री भारत रूस सरकार के सहयोग से निर्मित करेंगे अमेठी उत्तर प्रदेश में। इसके अलावा देखिए, और भी यहाँ पे यदि बात करें फर्टिलाइजर सेक्टर की, ऑयल सेक्टर की, टेररिस्ट सेक्टर की, टेररिस्ट में किस तरह की देखिए एक्टिविटीज़ हो रही है, यदि उसको किस तरह से कंट्रोल किया जा सकता है, साइबर अटैक्स, इस तरह के यदि हम देखेंगे तो इस तरह के डिफरेंट तरह के 20 एग्रीमेंट्स के ऊपर सहमति बनी है भारत और रसिया के बीच में। काफ़ी महत्वपूर्ण ये दौरा रहा है व्लादिमीर पुतिन का। हमारा अपना बजट वेब पोर्टल किस राज्य सरकार द्वारा शुरू किया गया है? देखिए, हमारा आपन बजट, तो ये वेब पोर्टल शुरू किया गया है छत्तीसगढ़ के द्वारा। साथ में आपको याद रखना होगा, छत्तीसगढ़ के जो मुख्यमंत्री है उनका नाम है हेमंत सोरेन तथा यहाँ के जो राज्यपाल है उन राज्यपाल है उनका नाम है श्रीमती द्रौपदी मुर्मू। ये भी आपने याद रखना है। अब कमेंट सेक्शन में बताइएगा हेमंत सोरेन किस राजनीतिक दल से संबंध रखते हैं, इनकी पॉलिटिकल पार्टीज का नाम क्या है, ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। ज्योतिरादित्य सिंधिया का संबंध किस राज्य से है? तो इनका संबंध है मध्य प्रदेश के, काफ़ी रिचेस्ट है, इन्हें मध्य प्रदेश के महाराज के नाम से भी जाना जाता है, तो ये आप याद रखिएगा। आंग सान सू किस आंग सान सू की किस देश की नेत्री है? तो ये म्यांमार से संबंध रखती है। आजकल आपको क्या आता है, वहाँ पे सैन्य शासन चल रहा है, इनकी सरकार को निष्कासित कर दिया गया है। आ, साथ में देखिए, अब इनकी वहाँ पे कोई सजा थी, उसको अभी आ, आ, उसकी वजह से आजकल सुर्खियों में है। तो आ, एक और महत्वपूर्ण प्रश्न इनसे एक बार पहले भी पूछा गया है, आ, वो था कि इनके जब वो सत्ता में आते हैं तो इनके राजनीतिक दल का नाम क्या है। तो आप याद रखिएगा, आपने इस तरह से याद रखना है उसको। यहाँ पे आपको बता दें एन एल डी, इसका मतलब हुआ National League for Democracy. National League for Democracy इनके राजनीतिक दल का नाम है।
इलेक्ट्रिक स्कूटर निर्माता कंपनी बाउंस किस राज्य से संबंधित है? देखिए अब आने वाला जो समय है वो ईवी व्हीकल का है। ईवी व्हीकल का मतलब हुआ इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल। तो ईवी के ऊपर अब दुनिया चलने वाली है। तो बाउंस कंपनी है कर्नाटक की, इनके द्वारा देखिए एक स्कूटर बनाया गया है, सत्तर बहत्तर हज़ार के आसपास उसकी कीमत बताई जा रही है। आ, मार्च 2022 से उसकी डिलीवरी होने का अनुमान है। तो आने वाले समय में आपको ईवी के रूप में ही अपनी गाड़ियां यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग कंपनी को बनानी होगी और कस्टमर भी उसी तरह की गाड़ियां अपने यूज़ में लाएंगे। एक पारी में 10 विकेट लेने वाले तीसरे गेंदबाज एजाज पटेल, इनका नाम पहले आप याद रखिएगा अच्छे से, एजाज पटेल इनका नाम है। इनका संबंध किस देश से है? देखिए एक पारी में जो क्रिकेट मैच होता है उसकी एक पारी में 10 विकेट लेने वाले न्यूजीलैंड के खिलाड़ी है। काफ़ी गजब का इनके द्वारा रिकॉर्ड बनाया गया। दुनिया के तीसरे खिलाड़ी भी ये बने हैं। दो खिलाड़ियों का नाम भी आपको जानना जरूरी है। 1956 में इंग्लैंड के गेंदबाज थे जिम लेकर, इनका नाम अच्छे से मेमोराइज कर लीजिए, ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ एक पारी में 10 विकेट लिए थे। उसके बाद भारत के दिग्गज स्पिनर थे अनिल कुंबले, 1999 में पाकिस्तान के खिलाफ इनके द्वारा 10 विकेट लिए गए थे। तो अब तीसरे खिलाड़ी बने हैं एजाज पटेल, जिनका संबंध है न्यूजीलैंड से। इससे बाहर आपको प्रश्न नहीं पूछा जाएगा, लेकिन यह प्रश्न कितना इंपॉर्टेंट है इसका आपको अंदाजा आने वाली कॉम्पिटिटिव एग्जाम में देखने को मिल जाएगा। निश्चित तौर पर प्रश्न किसी न किसी प्रतियोगी परीक्षा में जरूर पूछा जाएगा। 5 दिसंबर को मनाए गए अंतर्राष्ट्रीय स्वयंसेवी दिवस 2021 की थीम क्या थी? तो इसकी थीम थी स्वयंसेवक अब हमारे सामान्य भविष्य के लिए। याद रखिएगा 5 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय स्वयंसेवी दिवस मनाया जाता है। कैम्ब्रिज डिक्शनरी द्वारा वर्ल्ड ऑफ द ईयर 2021 के लिए कौन सा शब्द चुना गया है? तो ये शब्द है परसर्वेंस, ठीक है, याद रखिएगा। यूरोपीय संघ की स्थापना कब हुई थी? तो यूरोपियन संघ की यदि बात की जाए तो इसकी स्थापना हुई थी 1 नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे में। यूरोपीय संघ का मुख्यालय ब्रसेल्स में है और यूरोपीय संघ के सदस्य राज्य सताईस है। आगे हम डिस्कशन करेंगे Himachal Pradesh से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण current affairs के बारे में। पहला प्रश्न है डिस्ट्रिक्ट गुड गवर्नेंस इंडेक्स 2020 यानी जिला सुशासन सूचकांक में आ, किस जिला को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? ये प्रश्न पहले भी एक बार पूछा जा चुका है, तो हमीरपुर को नंबर एक स्थान दिया गया है। साथ में याद रखिएगा प्रथम पुरस्कार के रूप में जिला को 50 लाख रुपए की राशि मिली है। और गत वर्ष की यदि बात करें तो पिछले वर्ष हमीरपुर तृतीय स्थान पर था और इस बार नंबर वन पर पहुंच चुका है। Himachal Pradesh विधानसभा का शीतकालीन सत्र कहां पर आयोजित होता है? देखिए याद रखिएगा जो शीतकालीन सत्र है तपोवन, तपोवन धर्मशाला में इसका आयोजन किया जाता है, जो कि जिला कांगड़ा में अवस्थित है। इस वर्ष का जो सेशन होने वाला है 10 दिसंबर से 15 दिसंबर 2021 तक Himachal Pradesh विधानसभा का शीतकालीन सत्र तपोवन में आयोजित होगा।
Himachal Pradesh की जो सबसे पुरानी और प्रथम राजधानी थी वो शिमला थी। दूसरी ऑफिशियली राजधानी Himachal Pradesh की धर्मशाला घोषित की गई है, ये भी आपको याद रखना है। जिला सोलन के किस क्षेत्र में सबसे अधिक फूलों की खेती की जाती है? तो ये चायल क्षेत्र है। देखिए चायल क्षेत्र काफ़ी फेमस है, यहाँ पर एक आर्मी स्कूल भी है, तो ठीक है, तो आपने याद रखना है फूलों की सबसे ज़्यादा खेती खेती भी इसी क्षेत्र में की जाती है। Himachal Pradesh की पहली फूल मंडी कहाँ पर खोली जा रही है? तो Himachal Pradesh की पहली फूल फूल मंडी, देखिए फ्लावर मार्केट की बात की जा रही है, परमाणु जिला सोलन में से खोलने की प्रक्रिया जारी है। Himachal Pradesh में राष्ट्रीय शिक्षा नीति पाठ्यक्रम कब से पढ़ाया जाएगा? तो अप्रैल 2023 से पढ़ाने की प्लानिंग है। माननीय शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह ठाकुर के द्वारा ये जानकारी दी गई है। देखिए जीवन में आपको आगे बढ़ना है तो आपको मेहनत करनी पड़ेगी और मेहनत करने के लिए आपके पास अच्छे दोस्त और अच्छी किताबें होनी चाहिए। आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं एक वेबसाइट है W W W dot Elite Study dot co dot in. इस वेबसाइट पे जाइए, अपने लिए कुछ किताबों का एक पैकेज बनाइए। विभिन्न तरह के कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए यहाँ पे सफिशिएंट बुक्स अवेलेबल है। इन किताबों से हज़ारों की संख्या में विद्यार्थियों का करियर बना है, क्योंकि ये सारी की सारी किताबें ऐसे शिक्षकों के द्वारा तैयार की गई है जिन्होंने खुद इस तरह के बड़े बड़े कॉम्पिटिटिव एग्जाम क्वालिफाई किए हैं। तो आप भी इसका लाभ उठाइएगा, नियमित रूप से अपनी पढ़ाई को जारी रखिएगा और कुछ ही दिनों में Himachal Pradesh सेक्रेटरीट के 150 पदों के लिए आप आवेदन करेंगे और Himachal Pradesh की नंबर वन बुक से आपको परिचित करवा दे। सेक्रेटरीट सचिवालय क्लर्क परीक्षा के लिए दस हज़ार प्लस प्लस का क्वेश्चन बैंक, जिसमें एक कंप्लीट सिलेबस पैकेज है और पिछले 11 वर्षों के ओल्ड क्वेश्चन पेपर भी इस किताब में अवेलेबल करवाया गया है। इस किताब को दो से तीन बार यदि आप अच्छे से रिवीजन कर लेते हैं, और बहुत से प्रश्न यहाँ से रिपीट होते हैं। क्लर्क परीक्षा की बात करें तो शत प्रतिशत के आसपास यहाँ पे आंकड़ा रहता है, जो कि इस किताब से एक संभावित क्वेश्चन बैंक में से आने की संभावना बनी रहती है। और दूसरी तरफ इतना पावरफुल आपका सामान्य ज्ञान हो जाता है, क्योंकि क्लर्क की परीक्षा का यदि सिलेबस की बात करें, Indian history, polity, economy, geography, general science है, जनरल अवेयरनेस है, महात्मा गांधी विशेषांक है, डिफरेंट तरह की इन्वायरमेंटल रिपोर्ट्स है, ये सारी चीज़ें इस किताब में संग्रहित की गई है। और हिंदी और इंग्लिश का ग्रामर भी यहाँ पे एक ही किताब में आपको अवेलेबल करवाया गया है, जिसमें विभिन्न तरह की परीक्षाओं में पूछे गए ओल्ड क्वेश्चन पेपर्स को भी सम्मिलित किया गया है। ये सारी जानकारियाँ आपको एक ही किताब में अवेलेबल करवाई गई है। Himachal Pradesh की बहुत ही बहुप्रतीक्षित और बहुत ही बेहतरीन किताब है, तो डिले मत कीजिएगा यदि आप सक्सेस होना चाहते हैं। डेढ़ सौ पद Himachal Pradesh सचिवालय में पब्लिश होने वाले हैं, तो इस किताब के साथ में जुट जाइएगा। जब तक एडवर्टीजमेंट आएगी तो आप कम से कम एक बार आपका रिवीजन हो जाना चाहिए, निश्चित तौर पे आपको लाभ मिलेगा। तो जुटे रहिए आप, निमित्तम आपको इस तरह से विभिन्न तरह के कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए अपनी दावेदारी को तेज करना है। और Himachal Pradesh में जीआईटी की नियमित रूप से विभिन्न तरह के डिपार्टमेंट्स में रिक्रूटमेंट आपको देखने को मिल रही है।
Elite Study टीम के द्वारा जीआईटी का द्वितीय एडिशन लॉन्च कर दिया गया है, बहुत सी नवीनतम जानकारियों के साथ। 28 solved question paper, HP national international GK भी बहुत ही महत्वपूर्ण और संक्षिप्त नोट्स की फॉर्म इस किताब में अवेलेबल करवाई गई है। किताब को परचेज करने से पहले आप इस किताब को एक बार Elite Study कोरोटिन वेबसाइट पर रिव्यू कर सकते हैं या आप अपने नज़दीकी शॉपकीपर के पास जाकर के भी इसे रिव्यू कर सकते हैं। और जीआईटी के 10 मॉक टेस्ट जो कि आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, उसके ऊपर flat 50% discount Elite Study कोरोटिन website पर कुछ दिनों के लिए चल रहा है, इसका भी लाभ उठाइएगा। Thank you very much. Keep watching Elite Study YouTube channel.